किसी समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक प्रसिद्ध मास्क निर्माता रहता था जिसका नाम था धुंधकार। धुंधकार मास्क बनाने में माहिर था और उसकी मास्क इतनी सुंदर और अद्वितीय होती कि लोग दूर दूर से उसे खरीदने आते थे। परंतु धुंधकार के मास्क में एक भयानक रहस्य छिपा हुआ था। वह मास्क केवल देखने में सुंदर नहीं थे, बल्कि वे उन लोगों की आत्मा को भी अपने भीतर कैद कर लेते थे जो उन्हें पहनते थे। धुंधकार के मास्क पहनते ही व्यक्ति की आत्मा उसके मास्क में बंध जाती और धीरे धीरे उसकी पूरी पहचान खो जाती। उस व्यक्ति का चेहरा मास्क में समाहित हो जाता और वह केवल एक खाली शरीर बनकर रह जाता। धुंधकार का असली मकसद था इन मास्क के माध्यम से आत्माओं को कैद करना और अपनी अमरता को बनाए रखना। उसने एक विशेष मंत्र सीखा था जिससे वह आत्माओं को मास्क में बांधकर उन्हें अपनी शक्ति में बदल देता था। एक दिन गांव के एक युवक अरुण ने धुंधकार से एक मास्क खरीदा। अरुण को मास्क पहनने के बाद धीरे धीरे अजीब अनुभव होने लगे। वह खुद को खोता हुआ महसूस करने लगा और उसे समझ में नहीं आया कि उसकी पहचान धुंधकार के मास्क में गुम हो रही है। अरुण ने जैसे ही मास्क को उतारने की कोशिश की, उसने महसूस किया कि उसकी आत्मा उसमें फंस चुकी थी। वह चीखने चिल्लाने लगा, लेकिन कोई उसकी आवाज सुन नहीं पाया। धीरे धीरे अरुण का चेहरा मास्क का हिस्सा बन गया और उसकी आत्मा हमेशा के लिए उसमें कैद हो गई। गांव के लोग धीरे धीरे समझने लगे कि धुंधकार की मास्क में कोई न कोई रहस्य है। जब एक एक कर लोग गायब होने लगे तो सभी को शक हुआ कि धुंधकार के मास्क में कोई शैतानी शक्ति है। एक दिन गांव के बुजुर्ग ने हिम्मत जुटाई और धुंधकार के पास जाकर उससे मुकाबला किया। उसने धुंधकार को उसकी मास्कों के पीछे के भयानक सच को उजागर करने पर मजबूर किया।
लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी।
धुंधकार ने सैकड़ों आत्माओं को कैद कर लिया था और वह इतना शक्तिशाली हो चुका था कि उसे हराना असंभव लग रहा था। बुजुर्ग ने गांव वालों को धुंधकार से लड़ने के लिए इकट्ठा किया और सभी ने मिलकर उसकी मास्कों को नष्ट करना शुरू कर दिया। धुंधकार ने जैसे ही देखा कि उसकी शक्ति खत्म हो रही है, वह एक अंतिम मास्क पहनकर गांव से भाग गया। कहते हैं धुंधकार आज भी कहीं छिपा हुआ है, नए शिकारों की तलाश में, ताकि वह फिर से अपनी शक्तियों को इकट्ठा कर सके। कहानी का अंत तो हुआ, पर क्या यह सचमुच खत्म हुआ या धुंधकार फिर से लौटेगा? अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नई कहानियों के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।